हेलो स्टूडेंट्स, सो इस वीडियो में हम बात करेंगे compound और उसके characteristics के बारे में। compound भी प्योर सब्सटेंस का ही एक फॉर्म होता है। आपको पता है प्योर सब्सटेंस दो तरीके से एग्जिस्ट कर सकते हैं, ठीक है, और एक होता है आपका एलिमेंटल फॉर्म और दूसरा होता है आपका compound फॉर्म, ठीक है। तो एलिमेंट की बात हम लास्ट वीडियो तक कर चुके हैं, इस वीडियो में बात करेंगे compound के बारे में। लास्ट वीडियो में मैंने थोड़ा इंट्रोडक्शन आपको compound के बारे में दिया था, फिर से एक बार समझ लेते हैं। देखिए एलिमेंट में क्या होता है, एलिमेंट वो सब्सटेंसेस होते हैं जो अनकंबाइंड स्टेट में होते हैं, मतलब कोई एलिमेंट किसी और एलिमेंट के साथ कंबाइन ना हो, जैसा नेचर में एग्जिस्ट करता है बिल्कुल वैसा ही एग्जिस्ट करे। जैसे ऑक्सीजन कैसे एग्जिस्ट करता है, O2 के फॉर्म में, तो ये क्या है, एलिमेंट है। जैसे हाइड्रोजन कैसे एग्जिस्ट करता है, H2 के फॉर्म में, तो ये एलिमेंट है। आयरन कैसे एग्जिस्ट करता है, तो Fe के फॉर्म में, तो ये एलिमेंट है, ठीक है। किसी और दूसरे एलिमेंट के साथ कंबाइन नहीं हो, ठीक है, ये जैसा नेचुरली एग्जिस्ट करते हैं वैसा ही एग्जिस्ट करें, ठीक है। तो उसको हम क्या बोलेंगे, एलिमेंटल फॉर्म। compound क्या होते हैं, जब दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट आपस में केमिकली रिएक्ट करके कोई नया सब्सटेंस फॉर्म करते हैं, उसे हम बोलते हैं compound. जैसे देखिए, जैसे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, ये दो अलग-अलग एलिमेंट हैं, लेकिन जब ये कंबाइन होके वाटर बना लेते हैं तो ये क्या है, ये अब एक compound है। समझ गए इस बात को। अब देखिए मैंने यहीं पे लिखा हुआ है compounds are those pure chemical substances. Pure तो होते ही हैं, ठीक है, क्योंकि हम प्योर सब्सटेंसेस की बात कर रहे हैं। Compounds are those pure chemical substances which are formed by the combination of two और मोर एलिमेंट्स, ठीक है, दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट्स के केमिकली, केमिकली कंबाइन होने से compound का फॉर्मेशन होता है। अब ध्यान रखना है, जब एलिमेंट्स, दो एलिमेंट्स कंबाइन होते हैं सो दे ऑलवेज रिएक्ट और they always combine in a fix proportion by mass, ठीक है। जो नेक्स्ट चैप्टर आने वाला है हमारा एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स, वहां पर हम इसकी बात करेंगे। वहां पर एक लॉ पढ़ने को आएगा आपके पास, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन, ठीक है। तो ये लॉ वहीं से आएगा, ठीक है। अभी मैं थोड़ा सा बता भी दूंगा आपको। जैसे देखिए, हाँ एक बात और, they are always formed by chemical change, ठीक है, कोई फिजिकल चेंज से नहीं बनने वाले है। जैसे अगर आपने वाटर को माल, अ, फ्रीज कर दिया तो आइस में कन्वर्ट हो जाएगा, तो वहाँ कोई compound का फॉर्मेशन नहीं हुआ, वो तो सेम फॉर्मूला अभी भी है, ठीक है। मतलब ऐसे तो वाटर खुद एक compound है, बट अगर आप किसी भी और एग्जाम्पल को ले लो, जैसे मान लो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन को अगर हम लिक्विफाई कर दें, लिक्विड में कन्वर्ट कर दें, तो ये कोई नया compound नहीं बना, ठीक है, ये सेम ही एलिमेंट है, अभी भी एलिमेंटल स्टेट में है, अभी भी एलिमेंटल स्टेट में था, ठीक है। तो देखिए जैसे अब यहाँ पे केमिकल चेंज का क्या मतलब, जैसे हमने मान लीजिए हाइड्रोजन को ऑक्सीजन से रिएक्ट कराया तो क्या बनेगा, वाटर बनेगा। इसको बैलेंस कर लेते हैं, तो बैलेंस करेंगे तो यहाँ पे अगर हम टू लगा लें और यहाँ टू लगा लें, देखिए पूरा बैलेंस है, ठीक है। तो हाइड्रोजन क्या है, ये एक एलिमेंट है, O two क्या है, ये भी एक एलिमेंट है, बट वाटर क्या है, ये वाटर क्या है, ये एक compound है। ठीक है, समझ गए। अब देखिए यहाँ पर ये proportion by mass, fix proportion by mass का क्या मतलब है, हाइड्रोजन, यहाँ पर हाइड्रोजन का मोलर मास जो मॉलिक्यूलर मास होता है वो वन होता है, तो यहाँ पर हो जाएगा टोटल एच टू, तो यहाँ पर हो जाएगा फोर ग्राम। ठीक है, एच टू मतलब टू, वह हाइड्रोजन का वन होता है तो टू हो जाएगा, और टू का टू से मल्टीप्लाई फोर ग्राम। ठीक है, प्लस ये चीज़ अगर नहीं समझ में आ रही तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, नेक्स्ट चैप्टर में सब कुछ क्लियर हो जाएगा। Next chapter atoms and molecules में हर चीज़ डिस्कस हो जाएगी। ओ टू में हो जाएगा आपका ओ टू, ऑक्सीजन का सिक्सटीन होता है तो सिक्सटीन मल्टीप्लाई बाय टू, क्योंकि ओ टू लिखा हुआ है तो थर्टी टू ग्राम। ठीक है, अब इनका अगर रेशियो निकाला जाए तो देखिए फोर डिवाइड बाय थर्टी टू कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, वन रेशियो एट। तो यहाँ पे आ जाएगा one gram ratio eight gram, one ratio eight gram. ठीक है, यही होता है फिक्स रेशियो का मतलब। मतलब एक ग्राम अगर मेरे पास हाइड्रोजन है तो वो एट ग्राम ऑक्सीजन से रिएक्ट करके एच टू ओ बनाएगा। ठीक है, अगर मेरे पास मान लीजिए एक ग्राम से कम है तो पूरी तरीके से एट ग्राम यूज नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो अगर नहीं भी क्लियर हो रहा है आपको तो डोंट वरी, नेक्स्ट चैप्टर में तो अपने आप ही ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, तो ये मतलब होता है। और केमिकल चेंज का मतलब क्या है, जब देखिए हाइड्रोजन ऑक्सीजन ऐसे रिएक्ट नहीं करने वाले, आपको इलेक्ट्रिक स्पार्क देना पड़ेगा, तब ये इलेक्ट्रिक, तब ये केमिकली रिएक्ट करेंगे। तो जब इलेक्ट्रिक स्पार्क मिलेगा, केमिकली रिएक्ट होंगे और इनके बॉन्ड टूटेंगे, नया बॉन्ड फॉर्म होगा और यहाँ पर compound का फॉर्मेशन हो जाएगा। अब हम देखते हैं characteristics of compounds. देखिए पहले क्या लिखा है, दे आर प्योर सब्सटेंसेस, बिल्कुल ठीक है, प्योर सब्सटेंसेस ही की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर, तो प्योर सब्सटेंस में ही हो जाएगा। दे हैव फिक्स्ड कंपोजिशन, मतलब इनका जो कंपोजिशन है वो फिक्स होगा। ऐसा नहीं है कि आपने जितना भी कोई भी एक एलिमेंट ले लिया दूसरा एलिमेंट ले लिया वो सब आपस में रिएक्ट कर जाएंगे, ऐसा नहीं है। वो हमेशा रिएक्ट करेंगे एक fix ratio by mass, mass के फिक्स रेशियो में ही रिएक्ट करेंगे। ठीक है, थर्ड क्या है, a compound can not be separated into its constituent by physical method. जैसे मान लीजिए अगर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से वाटर का फॉर्मेशन हुआ है और अगर हम वाटर से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को वापस से सेपरेट करना चाहें, ठीक है, जैसे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से वाटर बना, ठीक है, हम चाहते हैं इस वाटर से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन वापस से अलग हो जाए, तो आप किसी फिजिकल मेथड से सेपरेट नहीं कर सकते। मतलब इसे बॉईल कर दिया या इसे कुछ और कर दिया, इसे, अ, फिल्टर पेपर से पास कर दिया, तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन ऐसे कभी भी अलग नहीं होंगे, फिजिकल मेथड से बिल्कुल अलग नहीं होंगे, केमिकल मेथड से अलग हो सकते हैं। ठीक है, तो वही लिखा है compound can not be separated, separated into its constituent ठीक है, जिससे वो बना है, ठीक है, जैसे वहाँ पे वाटर किससे बना, हाइड्रोजन ऑक्सीजन से। मान लीजिए कोई और गैस है, मान लीजिए सी ओ टू हमने ले लिया तो कार्बन ऑक्सीजन से बना है, इनको आप सेपरेट करना चाहें तो it is not possible by physical method, ठीक है। फोर्थ पॉइंट देखिए क्या लिखा है, प्रॉपर्टीज ऑफ compound, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। The properties of compound are different from its constituent elements. देखिए यहीं पर एग्जांपल ले लीजिए, हाइड्रोजन एक ऐसी गैस है जो बहुत जल्दी बर्न हो जाती है, ठीक है, बहुत कंबस्टाइल गैस होती है, और ऑक्सीजन ये वो गैस है जो हम यूज़ करते हैं, ठीक है, जो हम, जिसे हम ब्रीथिंग के लिए यूज़ करते हैं। ये इन दोनों का नेचर बिल्कुल अलग है, ये गैसियस स्टेट गैसियस स्टेट में है, लेकिन वाटर जो बना है इससे वो तो वाटर है, ठीक है, इसको हम पीते हैं, ठीक है, यूज़ करते हैं अपने डेली लाइफ में। तो इसका नेचर जो बना है उसका नेचर इनके कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट से बिल्कुल डिफरेंट है, ठीक है। तो वही लिखा हुआ है, the properties of compounds are different from its constituent elements, ठीक है। फिफ्थ पॉइंट देखिए क्या है, they are homogeneous in nature, ठीक है। तो जितने भी प्योर सब्सटेंसेस होते हैं वो सारे होमोजीनियस नेचर के होते हैं, मतलब वो देखने में एक जैसे लगते हैं बिल्कुल, ठीक है। सिक्स देखिए क्या है, they have fixed melting point and boiling point. ये भी characteristics होता है प्योर सब्सटेंस का कि अगर कोई प्योर सब्सटेंस होगा तो उसका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट फिक्स होगा, इसी वजह से उसकी प्योरिटी चेक होती है। अगर किसी भी सब्सटेंस का मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट फिक्स है, वो चेंज नहीं है, अगर आप किसी और जगह से भी इसको यूज़ करते हो तो भी फिक्स मिलना चाहिए आपको मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट, तो उसे इसका मतलब क्या है, वो प्योर है। जैसे मान लीजिए वाटर है, वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, ये बात हमें पता होती है, लेकिन अगर उसका हंड्रेड डिग्री सेल्सियस नहीं आ रहा है बॉइलिंग पॉइंट, इसका मतलब क्या है कि उसमें कुछ ना कुछ इम्प्योरिटीज ऐड है, ठीक है। तो अगर फिक्स आ रहा है तो उसका मतलब क्या है, वो प्योर है, और क्योंकि compound भी प्योर है तो इसलिए इसका भी मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट फिक्स होगा। सेवन देखिए क्या है, they are formed as a result of chemical change, ठीक है, केमिकल चेंज से हमेशा बनेगा ये, ठीक है भाई, समझ चुके हैं इसको। अब ये देखिए, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, फॉर्मेशन ऑफ compound. जब भी compound का फॉर्मेशन होगा ये या तो एक्सोथर्मिक होगा या एंडोथर्मिक होगा, ठीक है। Formation of compound is either exothermic और एंडोथर्मिक। इसका क्या मतलब होता है, देखिए थर्मो वर्ड का यूज होता है हीट के लिए और एक्सो का मतलब होता है निकलना। तो जो compound का फॉर्मेशन होता है, या तो उसमें जब भी कोई compound बनता है या तो उसमें compound निकलती है, सॉरी, या तो उस compound के फॉर्मेशन में हीट निकलती है या फिर हीट देनी पड़ती है, ठीक है, तभी वो compound का फॉर्मेशन होता है। जनरली ये होता है, कुछ ऐसी भी होती हैं जिसो जो एकदम न्यूट्रल होती हैं, बट जनरली ज़्यादातर ऐसी होती हैं या तो वो एक्सोथर्मिक होंगी या वो एंडोथर्मिक होंगी, ठीक है। अब हम देखते हैं comparison between elements and compounds. देखिए क्या लिखा हुआ है, पहले हम नेचर की बात करते हैं। तो made up of only one kind of atom, ठीक है, एक तरह के एटम से ही बना होगा, चाहे वो मोनोएटॉमिक फॉर्म में हो या डायटोमिक फॉर्म में हो या ट्राइटॉमिक फॉर्म में। जैसे देखिए, अगर मान लीजिए किसी भी, यहाँ पे मैं देखते हैं, यहाँ पे हम लोग देखते हैं, ठीक है, जैसे मान लीजिए, अगर मान लीजिए किसी कंटेनर में मैंने हाइड्रोजन गैस फिल किया हुआ है, तो पूरे एलिमेंट में, सॉरी, पूरे आपको कंटेनर में हाइड्रोजन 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 ही दिखाई पड़ेंगे, मतलब एक टाइप का एलिमेंट ही आपको दिखाई पड़ेगा, चाहे वो मॉलिक्यूलर फॉर्म में हो, मतलब कंबाइंड फॉर्म में हो या अनकंबाइंड फॉर्म में हो। अब कंबाइंड अनकंबाइंड से क्या मतलब है? देखिए कंबाइंड फॉर्म में एलिमेंट्स भी रह, एलिमेंट्स भी रह सकते हैं, जैसे, जैसे एस एट ये भी कंबाइंड फॉर्म में है, पी फोर ये भी कंबाइंड फॉर्म में हो, ओ थ्री ये सारे ही कंबाइंड फॉर्म में है। लेकिन यहाँ पर डिफरेंस क्या है, कंबाइंड फॉर्म में तो ये भी रहते हैं, तो क्या डिफरेंस है, ये अपने ही एलिमेंट से सेम टाइप के एटम से ही कंबाइंड रहते हैं, तो उनको आप एलिमेंट बोलते हो। यहाँ पे क्या है, यहाँ पर दो डिफरेंट एटम या दो डिफरेंट एलिमेंट्स या दो से ज़्यादा डिफरेंट एलिमेंट्स आपस में केमिकली रिएक्ट करते हैं, तो इस वजह से इनको हम compound बोलते हैं। बस केवल डिफरेंस इतना ही है। तो made up of only one kind of atom. आप कोई भी देख लो, आप क्लोरीन देख लीजिए, तो क्लोरीन, एक क्लोरीन दूसरे क्लोरीन के साथ केमिकली रिएक्ट है, ठीक है, कंबाइंड है, बट ये सेम टाइप का एलिमेंट है, तो इस वजह से हम इसे एलिमेंट की कैटेगरी में रखेंगे। यहाँ पे क्या है, made up of only one kind of molecule, एक तरह के मॉलिक्यूल से बना होगा। अगर मान लीजिए किसी कंटेनर में मैंने सी ओ टू भरा हुआ है, तो C O two, C O two, C O two, आपको पूरे कंटेनर में सी ओ टू मिलेगा, बट एक जैसा ही एलिमेंट आपको मिले, सॉरी एक जैसा ही compound आपको मिलेगा, C O two, C O two, C O two. समझ गए? सेकंड देखते हैं काइंड ऑफ एटम्स। देखिए contain molecules which have only one kind of atoms, ठीक है, वही बात की हमने। जैसे मान लीजिए आपके पास ओ थ्री है, तो ओजोन गैस में आप देखिए ओ थ्री आपको एक जैसा ही मिलेगा, आप किसी भी कंटेनर फिल करते हो तो एक टाइप का ही एटम मिलेगा, अगर ये मॉलिक्यूलर फॉर्म में भी है, ठीक है। तो contain molecule which have only one kind of atom. लेकिन यहाँ पे जो मॉलिक्यूल मिलेंगे आपको वो एक से ज़्यादा तरीके के, दो से ज़्यादा तरीके से भी आपको मिल सकते हैं। जैसे देखिए मान लीजिए वाटर को ही ले लीजिए, तो इसमें हाइड्रोजन ऑक्सीजन अलग अलग एलिमेंट दिख रहे हैं, तो इस वजह से ये क्या है, ये आपका मॉलिक्यूल कैसा है, compound है। इसके अलावा देखिए और क्या हो सकता है, जैसे मान लीजिए मैं सी ओ टू ले लिया, एन एच थ्री ले लिया, ठीक है, एच टू एस ओ फोर ले लिया, कुछ भी आप ले सकते हो, बहुत सारे हमारे पास एग्जाम्पल हो सकते हैं। So contain molecule which are made up of two और मोर डिफरेंट काइंड ऑफ एटम्स, ठीक है। तो आपके सामने एग्जाम्पल है, आप देख सकते हैं। डिविजिबिलिटी देखते हैं, डिविजिबिलिटी मतलब कौन डिवाइड हो सकता है। तो एलिमेंट को तो आप किसी भी मेथड से डिवाइड नहीं कर सकते, फिजिकल से तो कर ही नहीं सकते, फिजिकल से तो ये भी नहीं होने वाले, लेकिन एलिमेंट केमिकली भी, केमिकली भी आप इनको ब्रेक नहीं कर सकते। जैसे मान लीजिए अगर मेरे पास हाइड्रोजन पूरा भरा हुआ है और मैं चाहूँ कि हाइड्रोजन से हाइड्रोजन अलग हो जाए, हाइड्रोजन कैसा होता है, एच टू के फॉर्म में होता है, मतलब दो हाइड्रोजन के एटम एक मॉलिक्यूलर फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, इनको हम एलिमेंट बोल रहे हैं। हम चाहते हैं इस हाइड्रोजन से हाइड्रोजन अलग हो जाए एच एच के फॉर्म में, ये कैम-, किसी भी केमिकल मेथड से पॉसिबल नहीं है, ठीक है। So can not be divided into simpler substances by chemical reactions, किसी भी केमिकल रिएक्शन में ये ऐसा कभी भी नहीं होगा, ठीक है।
But they can be divided, but they can be divided into their elements by chemical method. इनको फिजिकल से तो नहीं अलग कर सकते, but chemically they can be, they can be decompose. Decomposition reaction से आप इनको ब्रेक कर सकते हो। जैसे अ, अगर आप वाटर का इलेक्ट्रोलिसिस करते हो, इलेक्ट्रिकल डिकम्पोजिशन करते हो, तो वहाँ से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन अलग हो जाते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए NaCl है, ठीक है, तो NaCl से आप Na सोडियम और क्लोरीन को अलग करना चाहते हो, तो इसका भी आप इलेक्ट्रिकल डिकम्पोजिशन कर दीजिए, तो सोडियम आपको अलग मिल जाएगी और क्लोरीन आपको अलग मिल जाएगी, ठीक है। क्लास टेंथ में ये पढ़ाया भी जाता है। आगे देखिए, मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट की बात की जाए तो इनका भी फिक्स होता है और इनका भी फिक्स होता है। Okay, so it was all about the compound. I hope ये वीडियो आपको समझ में आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे इम्प्योर सब्सटेंस या मिक्सचर के बारे में।